पाल पंडे पाल पंडे मेरे तब से बधाईया हो और मेरे आने वाली मोवी इसकबाच राकेश मिस्रा है और उससे पहले मेरे रिलीज होई थी फूल और काटे थैंक यू इसमें कुछ फाइनल नहीं अभी अभी इंट्री लिव अभी तो आई बधाई देने के लिए थैंक यू थैंक यू सबस्क्रा मेरे तरफ से इस पूरी टीम को बधाई मैं निल सिंग मनी अरून दिवबे जी जो इस फिल्म के परडूसर है और डिरेक्टर रामयादो जी इंटायर कलू जी नहाश्री और इंटायर टीम को मेरे तरफ से बहुत-बहुत बधाईयां अच्छी फिल्म बने और अच्छी मा परड़ार क्या निकल के आता है उसके एक और इंग हम बताएंगे आगे काम करेंगे अपने मेरी आने वाली फिल्म 28 को रिलीज हो रही है हमाई धरती के बेटा 28 को रिलीज उसमें सुधिप पंडे जी है मैं हूं और आने वाली रिलीज पर जाने वाली है एक हिंदी मुवी है राइफल गंज जो कि प्रकाश्जा प्रोडक्शन आउस से है मनो ज्याजी डिरेक्टर है और भोजपूरी फिल्म में भी है के हूं नहीं खे आपन उसके बाद एक और फिल्म है जो कि बहुत ही मारविलस टाइटल है आप लोग सुनेंगे तो शाय धास परेंगे शिंग बस आपके ही लिए हम है और आप हमारे लिए धन्यवाद है जिस से पहले तो नमस्कार सब किसी को बहुत अच्छा लग रहा है काफी अच्छी क्राउड है यहां पे और राम जी राम यादो जी डिरेक्टर है धर्मिश्मिशा कल्लू एक्टर है देखा मैंने पोस्टर प्रणाय है उनके लिए काफी उनके फिल्म ब्लॉक्वस्टर जाए जाए जिए विचर पते के एक अलग ही जोन के फिल्म में काफी मसाला फिल्म में जिसमें आपको एक भौशपूरी लिग से अलग हटके कहानी मिलेगा आपने उसका प्रोमो देखा होगा वह भी काफी अ काफी अलग लिग की फिल्म है मेरा कायक्टर भी काफी अलग है एक फरस्टाइम आपको भौशपूरी में एक एक इंस्पेक्टर दिखेगा जो रियल में इस्पेक्टर दिखता है बाकि काफी मसाला फिल्म में काफी अच्छा लेगा आपको देखकर एंजॉय कीजिए जी अभी तो फिलाल विजयपत रिलीजिंग पे इसके बाद मैं किरनकांत वर्मा जी के साथ घमासान कर रहा हूँ उसके एक और प्रोजेक्ट है जिसका मैं अभी डिस्क्लोज नहीं करना चाहूँगा सो बहुत आप लोगों के सामने आएगा फिलाल तो ये दो प्रोजेक्ट से हैं विजयपत और घमासान बाकि आप लोगों की दुआ है ओडियन से कहना चाहूँगा कि बस मेरी पहली फिल्म आ रही है विजयपत एको जंग जिस तरह आप लोगों ने मेरा साथ दिया मैंने रैंक में सक्सेस किया प्रिंट स्रियल्स मैं यहां तक पहुंचा अपने आठ साल के जड़नी के बाद तो आप लोगों की दुआ और आप लोगों का प्यार चाहिए कि आगे भोजपुरी इंड़स्ट्री में बस आप लोगों के आश्रिवाद से विजय की पत पर निकल चलू बस धन्यवाद सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूं जो आप आए यहां पर हमारी फिल्म की पपजिटी के लिए और आप फर्जेगा आते रहते हैं और ऐसे आप आते रहिएगा और दुसे बास सबसे पहले बोजपुरीया दर्सक के नमस्कार करदवानी और चाहतानी का अपन आप फिल्म लेका हूं जोन लागे कि अपन माटी के फिल्म बाद आपन गाउंदेश दिखाए अपन परिवार दिखाए और क्यों कहीं न कहीं अपने आपके जोड़त पहीं फिल्म से जोन के लिए हम लेका हूं यह हमारे वादा बाट है इस फिल्म जैसे की टाइटल है माटी मांगे खून तो इस फिल्म का जो एक हमारे पास की हर आजादी कुर्बानी मांगती दिखाए और चाहे चोटे से समाच का हो चाहे अपने देश का हो चाहे एक घर का भी ले लिजिए तो कोई ने कोई का कुर्बानी करता है तो यह एक्षन दिख रहा है तो आई जी वर्क है इस फिल्म में कुछ नहीं तो 15-20 ब्लास्ट ऐसे हैं 25-30 कोड जाएंगे जो अबने अभी तक बोजपूरी में कलपना नहीं किया बनाने के लोगों जो है और इसी के साथ रोमांस भी है जैसे के कलूजी है एक सिंगर है तो आपकोस और रोमांस करेंगे और मैं भी अब अब यार उतना बुढ़ा नहीं हो रोमांस से काविल हो तो मैं भी रोमांस भी करोगा रोमांस के साथ शात एक्षन मिलेगा आपको एक ऐसा है कि इस किरदार में जब हम देखेंगे फिल्म को तो अपने आपो कहीं ना कहीं पाएंगे वो जुनून जो यूपी वियार का जुनून होता है यंगेस्टर में या जो बुढ़े हो गए फिरिपुन के दिना जुनून ने खुदी पुरे गाहों को माड़ा लेंगे ऐसा उनके इंदर जोस बहतो बुढ़ापे से लेके जवानी तक कर जोस आपको दिखाएंगे इसमे और भरपूर रोमांस भी है कॉलेज का भी सीन है इसमें एक्शन मूबी है लेकिन मैं यह जरूर कहूंगे कि आप सब देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं किसी ने किदार में आप अपने आपको जोड़ लेंगे कॉलेज का भरपूर सीन है रोमांस भरपूर है चुकि कलू तो जी सिंगर हैं तो गाने भी उनके काफी हैं जो आप लोग पसंद करते हैं तो उनके गाई की पसंद देसे मतलुब आप आये के रोमांस करने के लिए फिल्म में अपने आपको पाईगे आपके आने वाली फिल्म है को अशिक है जो कि भोजपूरी के सबसे महांगी फिल्म का लाएगी जब परदे पे आप देखेंगे कि मुझे इस काबिल समझा उन्होंने कि एक फिल्म को तीन लेंग बना रहे हैं ऑन सेट पर पहली बार कोई भोजपूरी फिल्म बनाई जा रहे हैं कि भोजपूरी जैसे सबसे बड़ा आसिक इसको जो मरठी में बना रहे हैं उसका नाम है मी तुझा प्रेमी ये हिंदी में बन रहे है आसिको का आसिक और ये साथ मैं भोजपूरी इंडेस्ट्री का दूसरा ऐसा इस्टार या दूसरा ऐसा आर्टिस्ट या एक्टर हूं कि जो भोजपूरी भी फर्स्ट मैं लीड कर रहा हूँ और यह बात कलू जी की तो मैंने अभी कलू जी और हम इसके पहले एक लाला तीन चला फिल्म किये हैं जो कि बहुत अच्छी जा रहे हैं आप लोग काश्रबाद मिला और हम चाहते हैं कि हम दो भाई फिर से एकतित हुए हैं और उससे भी कही जादा धमाल करने वाले इसमें ह को चाते आप सबना प्यार बनाई और प्यार कीजिए एसे प्यार कीजिए ताकि में आपके सामने अच्छी पिल्म है और मेरा वाधा है अज़ोदवर लाके देंगे आप सब करना चाहँ रहे हमेसा जी सबब sunscreen कर रहे हैं और जी वाते मेरे साथ और me सब्सक्राइब नियागा यहाँ तो इसमें भी तक तो यही डिजन डिपेंड करता है प्रडूसर को पर किसको कहां रखा जा लेकिन इस फिल्म का अंसा है लेकिन किसके पोजिट अभी हम डिकलिए कर दो आपको अब बहुत प्यारा है कि अब मैं नियर्ड़ नहीं दे सकता क्योंकि अभी सारी फिल्मार अब कमिंग है जब आएगी दरस्पों का प्यार मिलेगा तो वही साही नियर्ड़ देगा कि हमारा उनका कमिश्टिक हैसी फिल्म में तेंक यू नाम के जब उंखाई खोदते हंगुरी से जागा बेला तो फिल्मार नाम के जब उंखाई खोदते हंगुरी से जागा बेला नाम के जब उंखाई खोदते हंगुरी से जागा बेला नाम के जब उंखाई खोदते हंगुरी से जागा बेला नाम के जब उंखाई खोदते कुलियर करके लेगा गाई खोड़के अंके टाइब घाया हो जातार आ जिए सुते तेला भी लेंगे रिपीटका अंके टाइब जातार इना jewels मां यह सुते ला न ओसे अंके टाइब । सबसे पहले तिसका टाइटल बहुत अच्छा है माटी मांगे खून और एक दम देशी टाइटल है और बहुत अच्छा लगा आइटम मेंने गाया आज मूरत था इसके म्यूजी डायक्टर है हमारे गुंगरु जी गुंगरु अभिनास जा जी और गीतकार हमारे प्यारे लाल जी और बहुत ही मज़ा आया मुझ तो मज़ा आएगा अरे ओगाना ध्यार में लिए आचा अचा ना अभी तो भी सबको भी मेरा गाना बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है हरे गाने की तरह मच्छरदानी रहा जाओ मौनकार सीला मट पेलोडा से कुछ दीजवानी रजव। काउन सवत संग काटा ताण उचानी लगा के मच्छरदानी रजव। कावन सावत संग काटा तान चानी लगा के मच्छरदानी रजव